हाँ बच्पन की कुछ किस्से सुधाने आई हैं इस भाग तो भरी दुनिया में डर लगता है ना सच बताओ बच्चा बनने का मन करता है ना सूप्रभाद अब सभी का मैं भूमी जैन कक्षनम्वी अलकी छात्रा आज अब सभी के सामने इस कविसम्वीलन के लक्ष में एक कविता प्रस्कुत करने जा रही है मेरी कविता का शीषद है काश आज भी हम बच्चे होते काश आज भी हम बच्चे होते दिल के सच्चे होते सबका प्यार हम पाते जाते कभी किसी से डाट न खाते काश आज भी हम बच्चे होते दिल के सच्चे होते जूट से कुछ बास्ता ना होता सच का साथ हमेशा होता जूट से कुछ बास्ता ना होता सच का साथ हमेशा होता आज हम बड़े हो गए और जूट से पहाड खड़े हो गए काश आज भी हम बच्चे होते दिल के सच्चे होते हैं अब हम हम छोटी बात में जूट बोलते हैं क्योंकि सच बोलने से ड़ते हैं हम अपनों से धूर जा रहे हैं दूसरों के करीब आ रहे हैं काश आज भी हम बच्चे होते दिल के सच्चे होते पर अब हमें खुद को बजलना होगा अपनों के करीब आना होगा उनके दिल में फिर से प्यार जगाना होगा और बच्पन सा महुल बनाना होगा अब तभी मिलेगा हमें फिर से वो बच्पन हम जीतेंगे सबकातन मन काश आज भी हम बच्चे होते, दिल के सच्चे होते, धन्यवाद अब मैं श्कुटी प्यावत को मच पर आमन्जित करता हूँ भारत, हिंदुस्तान या भारत होच किसी भी नाम से पुकारे, लेकिन हर भारत वासी के मन में एक ही भाव गुंचता है सारे जहां से अच्चा हिंदुस्तान हमारा सूप्रभार, मेरा नाम स्कुझी कुमावत है मैं कक्षा, नवी वर्ग अ की छात्रा आज आज आप सभी के समझ, कभी सम्मेलर के इस अफसर पर कविता प्रस्तत करने जा रही हूँ तो आज की मेरी कविता है हमारे प्यारे भारत देश के लिए पहन मुकुट हिमानले का गंगा की कलकल से खिरता सभधा और संस्कृती का अनुपम खजाना है यहां मिलता अनुपम खजाना है यहां मिलता अंगिनत धाशाओ और तोहारो का यह देश भारत है इसका नाम है यह सब देशों में विशेश नशीश कभी चुकुने देश का इतिहास का इसके मान रखे बात्रगुमी है सबसे उपर हर पल इसका ध्यान रखे एकता का प्रण लेकर नव भारत का निर्मान करे एकता का प्रण लेकर नव भारत का निर्मान करे ऐसा अद्वुत देश है भारत इसके जैसी शान कहां वीर शहीदों का यह भारत वीर शहीदों का यह भारत संस्क्रती का वीर शहीदों का ये भारत क्यों नो इसका विमान करे आजादी है उनकी दे उन बलीदानों का सम्मान करे संदर संस्क्रती जिसका घ्यना संदर संस्क्रती जिसका घ्यना अधिजी है भगवान जहां ऐसा अद्वुत देश है भारत इसके जैसी शान कहा। मात्रभूनी है सबसे उपर हर पल इसका ध्यान रखे एकता का प्रण लेकर नवभारत का मिर्मान करे। नवभारत कुछ ऐसा हो जो भेद भाव से परे उठे आधुनिक्ता की हो बात पर संस्कृती का सम्मान रहे। नित दिन नहीं उचाईया हो और विनम्ड वेवहार रहे हर जाती संप्रोदाय में शांती और सद्भाव रहे। चोड़ बैर की बाते हर धर्म का सम्मान रहे भावी पीडी गर्ब करे ऐसा भारत निर्मान करे।